नमस्कार मेरा नाम डॉक्टर संदीब कुमार जैन हैं और आज हम मनोविज्ञान विशय की कक्छा 12 के अध्याय चार मनोवैज्ञान एक विकार के भाग एक का अध्यन करेंगे इस भाग में हम अपसामान निता तथा मनोवैज्ञानिक विकार के संप्रत्याय, मनोवैज्ञानिक विकारों का वर्गी करण, अपसामान वियाहार के अंतरनेहित कारक और अपसामान वियाहार के माडलों का अध्यन करेंगे चलिए सबसे पहले अपसामाननिता तथा मनोवैग्यानिक विकारों के संप्रत्य की बात करते हैं मनोरोक, मनोविकार, मनोवैग्यानिक विकार, मनोविक्षिप्त जैसे कई शब्द देनिक बोलचाल में और वैग्यानिक सहित्त में प्रचलित हैं दूसरे तरीके से देखें, तो व्यावार में विचलन के आधार पर आसामान व्यावार, अपसामान व्यावार या कू समायोजित व्यावार जैसे शब्द इनका भी प्रचलन बहुत आयत में हैं. तो कौन सा सब्द शही है? और इन सब्दों के अर्थ क्या है? क्या होता है मनोवाज्यानिक विकार? चात्रों, हजारों साल से मनोविकार समूची मानाव जाती के लिए कौतुहुल का विशय बने हुए हैं. लोग जानना और समझना चाहते हैं कि क्यों कोई व्यक्ति अचानक से जीवन में आशा और अर्थ को खो देता है? क्यों कोई व्यक्ति आसामानने रूप से उनमादी हो जाता है? क्यों कोई व्यक्ति आसामानने मात्रा में अपने वारे में या दूसरे के वारे में विचित से धारनाएं बना लेता है अब समान व्याहार की व्याख्या के लिए अनेक परिभासाइं दी गई हैं हलाकि उनमें एक रूपता नहीं है लेकिन फिर भी इन परिभासाओं में से कुछ लक्षण हैं जिन पर हम चर्चा करते हैं पहला है वी सामाननिता डेवियंस एक कुछ मा या मेरे आसपास के लोगों को मेरा ब्यावहार कस्ट प्रद हो सकता है डिस्ट्रेस वाला हो सकता है तीसरा लक्षण यह है कि मेरी अपक्रियात्मक्ता डिस्फंक्शन मैं अपने काम को नहीं कर पा रहा हूं देनेक काम मेरे अपने खुद के काम कपड़े पहनने से लेकर अपनी देखवाल करने तक इन कामों में डिस्फंक्शन या आक्रियात्मक्ता देखी जा सकती है और एक और लक्षण देखने मिल सकता है कि खत्रा यह व्यक्ति कुछ सभी तरह की मानसिक बीमारियों में मनुविकारों में तो नहीं लेकिन कुछ मनुविकारों में यह स्व आसान नहीं है एक परिस्थिती में जो व्योहार सामान है वही व्योहार दूसरी परिस्थिती में अपसामान ने माना जा सकता है उधारन से समझते हैं प्रसंचित रहना हसना हसाना अच्छी बात है लेकिन यह कोई व्यक्ति किसी शोक सभा में हसने लगे तो तो निश्चि रूप से आप उसे सामाने नहीं कह सकते हैं, सामान और अब सामान के भेद को समझने के लिए कई उपागम प्रस्तुत किये गए हैं, इन उपागमों में दो मुख्य उपागमों की हम बात करेंगे, पहला है सामाजिक मानकों से विचलन और दूसरा है दुर्नु कूलक या कू समायोजित, माल एडप्टिव वहेवियर, पहले सामाजिक मानकों से विचलन की बात करते हैं, प्रतेक समाज के कुछ मानक होते हैं, मानक समाज के ऐसे कहे या अनकहे नियम हो सकते हैं, जो उचित आचरन के लिए होते हैं, जैसे कि बड़ों का आदर करना, या कोई अतित ही आ रहा है तो उसका सत्कार करना तो यह हमारे सामाजिक मानक हैं यह उपागम यह मानता है कि यदि व्यक्ति अपने सामाजिक मानकों का पालन कर रहा है तो है सामान है और मानकों का उलंगन करने वाले को अब सामान ने माना जाता है मानक समाज की विशिष्ट संस्कूर्ति, इतिहास, मूल्यों, संस्थानों, आदतों, कौशलों, प्राद्योगी की और कला से विक्सित होते हैं और इस तरह से अलग-अलग-अलग समाजों में अलग-अलग-अलग मानक हो सकते हैं तो यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि व्यक्ति का अपने समाज के मानकों के प्रती अनुरूप व्याओहर सामानने माना जाता है यदि आप किसी सुदूर गाउं में जिसमें पारम पर एक वेसबूसा, पारम पर एक खानपान और पारम पर एक प्रताओं का पालन नियोमों की तरह हो रहा हो वहाँ आप पास्चात्य संस्कृति के अनुरूप आचरण प्रारंब कर देंगे तो गाउं वाले निश्चत रूप से आपको आसामान ने घोशित कर सकते हैं दूसरा उपागम आसामान ने व्योहार को दुर्नु कूलक या कू समायोजित व्योहार के रूप में समस्ता है यह इसको हम अंग्रेजी में माल एडप्टियो बहेवियर भी कहते हैं यह उपागम सामाजिक मानकों के प्रती सुईकार भाव की जगे व्यक्ति और उससे संबद्ध समूह के कल्यान के रूप में सामान या आसामान ने व्योहार को देखता है और यह कल्यान सिर्फ भरन पोशन तक ही सीमित नहीं होता इसमें व्यक्ति की संतुस्ठी और पूर्ण छमताओं के विकास और उनका उब्योग करना भी शामिल है कोई भी व्योहार आसामान या दुर्नुकूलक है यदि वह व्यक्ति को चाहे गए लक्ष तक पहुँचने में बाधा बने यदि आपके मन में कुछ जिग्यासा है और आप अपने सिक्षक से संकूच बस प्रशन नहीं कर रहे हैं तो आपका यह संकूच पूर्ण व्योहार आपका यह संकूच दुर्नुकूलक व्योहार है माल एडप्टियो है जो आपके विकास को रोक रहा है चले अब हम अपसामान व्योहार की एतिहासिक प्रस्ट भूमी पर नजर डालते हैं तीन तरह के विचार अपसामान व्योहार की व्याख्या में मुख्य रूप से उप्योग किये गए है आलोकिक शक्तियों का उपागम इस उपागम में जादूई शक्ति बुरी आत्मा श आया गया है आपने देखा होगा कई समाजों में ओजहा या जाड़पू करने वाले व्यक्ति होते हैं जिनके पास लोग जाकर अपनी मानसिक समस्याओं का निराकरण पाने की कोशिश करते हैं यह प्राचीन काल से प्रचलित उपागम है और आप देखेंगे आज भी यह है प्रचलित हैं दूसरा एक और उपागम है जैविक या आंगिक हुपागम इस विचार धारा में अपसामा नियुक्ति व्योहार के लिए दोशपूर्ण जैविक प्रक्रियाओं को कारण माना जाता है और इन प्रक्रियाओं को जैविक विधी से ठीक कर अप सामान, नित मानते हैं कि यदि व्यक्ति के विचार उसकी भावनाएं और संसार को देखने का उसका नजरिया यदि परयाप्त नहीं है उसमें आपरयाप्तता है तो उसके कारण उस व्यक्ति को मानिसिक समस्य उत्पन हो सकती है प्राचीन काल से लेकर आज तक हम इनके ही आधार पर अब स प्राचीन काल में हिपोकरेट स्यूकरात और प्लेटो ने सरवागि कुपागम का विकास किया और माना कि समवेग और तर्क के बीच沒有 वुद पित्व कफ के तिरदोश और सत्व रजस और तमस त्रगुण के बारे में चर्चा की गई है मध्यूग तक आते आते भूत विद्या और अंध्य विस्वासों ने फिर से महत्व प्राप्त कर लिया 17 और 28 सदी को तर्क एवं प्रबोधन का काल माना जाता है इस समय वैज्ञानिक पद्धती का विकास हुआ और मनोविकारों से पीड़ित व्यक्तियों के प्रती दया वा सहानुवूती के भाव में बढ़ावा मिला इस समय सुधार अंदोलन को वल मिला और मनो रोगियों को संस्था विमुक्ति करण डी इंस्टिटूशनलाईजेशन के रास्ते समुदाय में रहने को बढ़ावा दिया गया इस काल से पहले यह माना जाता था कि मनो विकार वाले व्यक्ति को एक अलग संस्था में असाइलम में रख दिया जाना चाहिए इस काल में सुधार के दौरा उनको संस्थाओं से बाहर निकलने का रास्ता प्रशस्त किया गया पिछले कुछ वर्शों में अन्योन क्रियात्मक और जैव मनो सामाजिक उपागम बायो साइको सोसल एप्रोच का विकास हुआ है जिसमें सभी तरह के कारकों को मानिसिक विकार की अभिव्यक्ति में महत्पूर्ण माना गया है चली अब हम बात करते हैं मनो वैग्यानिक विकारों के वर्गी करन की जिस तरह से बहुत सारे तरह की सारीरिक समस्याएं होती हैं वैसे ही बहुत सारे तरह की मानिसिक समस्याएं होती हैं कुछ मांसिक समस्याइं साधारण होती हैं तो कुछ मांसिक समस्याइं गंभीर होती हैं। इनका व्यवस्थित अध्यन और प्रवंधन करने के लिए इन्हें कई बार और कई तरह से वर्गी कृत किया गया है। वर्गी करन में मनोविकार के लक्षणों की गंभीरता, प्रकार, उप्रकार, उनका विवरन, रोग की समयावधी, एक साथ घटित होने वाले विकारों की संभावना जैसे हम को मॉर्विडिटी कहते हैं। इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं कि क्या अवसाद के साथ मनोविदिलता भी होगी या फिर बौद्धिक अक्षमता के साथ स्वालीनता या दूसरे तरह की कोई और विकासात्मक विकृती हो सकती है। इसके साथ साथ वर्गी करण में समान दिखने वाले विकारों में अंतर करने हेतु विवरण भी दिया जाता है। जिसको हम differential diagnosis कहते हैं। जब लगभग लगभग एक जैसे दिखने वाले दो विकारों में अंतर करना होता है। तो कुछ खास संकेतों के आधार पर हम उनमें अंतर कर पाते हैं। जैसे कि श्रवन बाधित व्यक्ति जो होता है उसमें भी संप्रेशन की समस्या होती है। और autism, स्वलीन व्यक्ति में भी संप्रेशन की समस्या होती है। लेकिन हम उनके सामाजिक अंतर क्रिया के आधार पर उनमें भेद कर सकते हैं। वर्गी करण में विकार की व्यापक्ता, विकार के लक्षन, पहली वार कब दिख रहे हैं, किस आयू में दिख रहे हैं, उसके वारे में विवरण होता है। कुछ विकार वालिकाल में या वयसक अवस्था में और कुछ विकार ब्रद्ध अवस्था में प्रकट होते हैं, इनके बारे में बर्णन होता है। उधारन से समझते हैं, बौधिक अक्षमता बालेकाल में प्रकट होती है, जबकि डिमेंचिया प्रौड अवस्था के बाद ही प्रकट होता है. जब विशेशग्यों द्वारा मानसिक वीमारी का उपचार किया जाता है, तो इस उपचार में वर्गी करण दो या दो से अधिक विशेशग्यों के बीच संप्रेशन में सहयोगी होता है. आप देखेंगे कि मानसिक विकारों के उपचार में मनुवैज्यानिक भी काम कर रहे होते हैं, मनुचिकिस्सक भी काम कर रहे होते हैं, सामाजिक कारेकरता भी काम कर रहे होते हैं, अभीभावकों का भी हम सहयोग लेते हैं. इन विशेशग्यों के बीच में आपस में संप्रेशन के लिए वर्गी करण एक सहारे के रूप में हमारे सामने होता है यह विचार विमर्स में सहयोगी होता है वर्गी करण मनोविकारों के कारण को समझने में सहयोगी होता है उन्हें उत्पन करने वाली तथा बनाए रखने वाली प्रक्रियाओं को समझने में भी सहयोगी होता है मुख्य रूप से दो वर्गी करण तंत्र विशेशग्यों दौरा उपयोग में लाए जाते हैं एक है DSM और दूसरा है ICD सबसे पहले हम बात करते हैं DSM की DSM Diagnostic and Statistical Manual for Mental Disorder यह वर्गी करण अमेरिकी मनोरोग संग दौरा प्रतिपादित किया गया है वर्तमान में इसका पांचवां संस्क्रण प्रचलन में है इसलिए हम DSM 5 इसको कहते हैं ICD विश्व स्वास्त संगठन दौरा प्रतिपादित किया गया है वर्तमान में इसका दसवां संस्क्रण प्रचलन में है अता इसको ICD 10 हम लोग कहते हैं अब हम बात करते हैं अब सामानने व्योहार के अंतरनिहित कारक या मॉडल हम कुछ मॉडल जिनकी बात करेंगे वह है जैविक मॉडल मनोवैग्यानिक कारक या मनोवैग्यानिक मॉडल सामाजिक सांस्कृतिक मॉडल सबसे पहले हम बात करते हैं जैविक कारक की जैविक कारकों में बहुत सारे तरह के भिन भिन प्रकार के कारण हैं जिनकी हम चर्चा कर सकते हैं जैसे कि दोशपूर्ण जीन एक व्यक्ति के जीन में यदि कोई खराबी है तो उसके कारण से कोई मानसिक विकार उत्पन हो सकता है दूसरी बात है कि व्यक्ति का अंतहस्त्रावी तंत्र में उसके अंतहस्त्रावी ग्रंथियों से निकलने वाले हर्मोंस में असंतुलन है तब भी मानसिक विकार हो सकता है जैसे कि एक उधारण से मैं आपको बताता हूँ थाइराइड ग्लेंड से यदि कम मात्रा में हर्मों निकलता है तो उसके कारण से बाधिक अक्षमता या और दूसरे विकास आत्मक विकार उत्पन हो सकते हैं कुपोशन के कारण भी वच्चे के विकास में कमी आ सकती है और किसी ना किसी तरह का मानसिक विकार उत्पन हो सकता है किसी तरह की चोट खास तोर से मस्तिस्क को लगी हुई चोट वहां मनोविकार का कारण बन सकती है तंत्रिका संचारक या नियूरो ट्रांस्मीटर के माध्यम से दो तंत्रिका कोशिकाओं के बीच में संप्रेशन होता है इन नियूरो ट्रांस्मीटर की अती सक्रियता या नियून सक्रियता मनोविकारों का कारण बन सकती है दुस्चिंता विकार में गामा एमीनो ब्यूटरिक नियूरो ट्रांस्मीटर की निम्न क्रियाशीलिता देखी गई है मनो विदिलता विकार में डोपामाइन नियूरो ट्रांस्मीटर की अतिरेक्ता देखी गई है अवसाद मनोविकार में सीरो टोनिन नियूरो ट्रांस्मीटर की निमने क्रिया शीलिता देखी गई है। इसके अतिरिक्त कुछ अनुवानशिक कारक जो की एक पीडी से दूसरी पीडी में इस्थानांतरित हो रहे हैं। साथ ही साथ कुछ गुणसूत्रिय विकार जैसे की गुणसूत्र के संद्रचना या फिर उनकी संख्या में भिन्निता होना जिसके कारण से मनौवैघ्यानिक विकार रुत्पन हो सकता है। चलिए अब हम बात करते हैं मनोवैज्ञानिक कारकों की मनोवैज्ञानिक कारकों में कई तरह के कारक सामने आते हैं मात्रुत्त वंचन एक कारक हो सकता है अभीभावक बच्चे के बीच दुर्नुकूलक संबंध एक कारक हो सकता है दुर्णू कूलक पारिवारिक संरचना एक कारक हो सकता है आत्यादिक दवाओ एक कारक हो सकता है इन सारी बातों को मनोविज्ञान के अंदर कुछ विसिस्ट मॉडल में चर्चा की गई है उन पे हम अब प्रकास डालते हैं सबसे पहले मनोगतिक मॉडल की बात करेंगे आपको याद होगा अध्याय दो आत्म एवं व्यक्तित में मनोगतिक उपागम में चेतन मन और अचेतन मन की बात की गई थे यह मॉडल मानता है कि हम अपने बारे में बहुत कम जागरुपता रखते हैं जो की हमारा चेतन हिस्सा है हमारे मन का कहीं अधिक बड़ा हिस्सा हमारा अचेतन मन होता है अचेतन मन में हमारी दमित आकांचाएं दमित क्रोध दमित भावनाएं होती हैं जिने जाने अंजाने हमने दवाया हुआ होता था ये दमित सामगरी द्वंद उत्पन कर मानिसिक समस्या का कारण बनती है इसके साथ ही सिग्मन फ्राइड ने व्यक्तित तुमें इड अहम और पराहम की व्याख्या करते हुए बताया था की इड आवेगी व्याखार से संबन्देत है अहम वास्तिकतत से और पराहम नैतिक मानक से संबन्देत है यदि इन तीनों सनरचनाओं में संतुलन ना रहे तो मानसिक द्वंद उत्पन होता है सोच के देखें कि यदि आपका ज्यादातर व्योहार इड से संचालित होता है अर्थात आवश्यत्ताओं की तुरंत संतुस्टी ऐसे में आपको तनाव का सामना करना पड़ सकता है क्योंकि आपका परिवार या सहकर्मी हर बार आपकी चाहत के अनुसार सामगरी उपलब्द नहीं करा सकते हैं संचेप में कह सकते हैं कि अपसामान व्योहार मानसिक दौन्दों की अभी व्यक्ती है और जिसका संबंध बहुदा बालिकाल से हो सकता है मनो विज्यान के एक और मॉडल व्योहारात्मक मॉडल की हम बात करते हैं यह मॉडल कहता है सामान और अब सामान दोनों ही तरह के व्याहार सीखे हुए होते हैं जिस तरह हम सामान व्याहार वातावरणिये पुनरवलन से सीख लेते हैं उसी तरह अब सामान व्याहार भी सीखे जाते हैं अब समान्य व्योहार को करने से व्यक्ति को कुछ फाइदा होता है या किसी कस्ट से मुक्ति मिल जाती है और इस तरह से लाभ को अरजित करने के लिए दोश्पून व्योहार की आदत बन जाती है कल्पना करें कि आपका अजीब सा व्योहार जब बहुत से लोगों का ध्यान आकरशित करता है तो आपको उससे अच्छा लग सकता है कि लोग आपकी और ध्यान दे रहे हैं इसके कारण से भविश्य में उस अजीब से व्योहार के घटित होने की संभावना बढ़ जाती है एक और स्थिती के बारे में सोचें आपके परिवार में आपको कुछ काम करने की जिम्मेदारी दी आपसे वह काम ठीक से नहीं हुआ दूसरी बार भी संयोग वस ऐसा ही हुआ तो संभव है कि वह विश्य में परिवार के सदस्च आपको कोई जिम्मेदारी वाला काम नहीं देंगे इस से आपको राहत मिलती है और आगे से दिये गए कामों को जान बूच कर ठीक से नहीं करते हैं और कस्ट से बच जाते हैं और इस तरह से हम दोश पूर्ण ब्यवहार को सीखते रहते हैं कच्छा ग्यारा में अध्यन किये गए अधिगम के सिद्धांत जैसे की प्राचीन अनुवंधन क्रिया प्रसूत अनुवंधन सामाजिक अधिगम इनके माध्यम से ब्यवहार सीखने की व्याख्या की जा सकती है प्राचीन अनुवंधन में जहां दो उद्धीपकों के साथ साथ प्रस्तुत किये जाने से प्राणी उनमें एक संबंध स्थापित कर लेता है क्रिया प्रसूत अनुवंधन सिद्धांत कहता है कि क्रिया का जैसा परिणाम होता है वैसी ही उस क्रिया की भविश्य में घटित होने की सम्हावन होती है चलिए अब हम बात करते हैं संग्यानात्मक मॉडल की संग्यानात्मक मॉडल हमारे संग्यानात्मक पक्ष अर्थात अवधान, प्रत्यक्षीकरण, चिंतन, आधी में दोशपून, प्रारूप के आधार पर अपसमानिवयोहर की व्याख्या करता है यह model मानता है कि हमारी आविवेक्षील धारणाएं, आविवेक्षील अभिब्रत्ती, आतार के क्विचार इनके कारण से अपसामाने व्याहर प्रदर्शित होता है गैर महत्पूर्ण तत्र या फिर गैर महत्पूर्ण घटना के आधार पर हम ब्यापक नकारात्मक धारना बना लेते हैं जैसे कि किसी ने एक बार आपके कारण की तारीफ नहीं की, तो आप अपने बारे में नकारात्मक सोचने लगते हैं एक अतार की क्विचार मेरा हर कार सबको पसंद आना चाहिए आपकी चिंता का कारण बन सकता है क्योंकि आप सभी को प्रसंद नहीं रख सकते इसके बाद अब हम बात करेंगे मानवतावादी अस्तितवादी मौडल की यह model मानता है कि मनश्यों में मित्रवत रचनात्मक होने की प्रुवत्ती होती है इस स्वा के विकास है तु हम सतत प्रयासरत रहते हैं हम पून छम्तावान व्यक्ति वनने के लिए संघर्श करते रहते हैं हम अपने अस्तित को अर्थ प्रदान करते हैं और जब कभी भी इन लक्षों में बाधा उत्पन होती है तो मानसिक परिशानी उत्पन हो सकती है इस मॉडल के बाद हम सामाजिक सांस्कृतिक कारकों की चर्चा कर सकते हैं यह मॉडल मानता है कि अब सामान व्योहार को सामाजिक और सांस्कृतिक शक्तियों के संदर्म में अ व्यक्ति जिस समाज में रहता है, उसकी संरचना, उसके दवाव, उसकी मांगें, समाज में संप्रेशन आधी, इन सब की हमारे ब्यावहार में महतपूर भूमिका होती है। कुछ पारिवारिक अंतहकरिया प्रारूप व्यक्ति के स्वावलंबी होने में बाधख हो सकते हैं। अध्यनों में पाया गया है कि जिन व्यक्तियों को सामाजिक सहयोग सोसल सपोर्ट प्राप्त नहीं होता है, उनमें अवसाद ग्रसित होने की अधिक सम्भावना होती है। इस मॉडल में माना गया है कि अपसामान निव्योहार की उत्पत्ति सामाजिक संग्यान और सामाजिक भूमिकाओं से प्रभावित होती है। जब लोग सामाजिक मानकों को तोड़ते हैं तो उन्हें लोग मनोरोगी या संकी कह बैठते हैं और कई वार व्यक्ति वह बीमार भूमिका सुईकार कर लेता है। एक और मॉडल है जिसकी हम चर्चा कर सकते हैं वो है रोगुन मुक्ता दवाव मॉडल। यह मॉडल मानता है कि व्यक्ति के अंदर कुछ अनुवांशिक रोगुन मुक्ता होती है। अर्थात किसी विकार हेतु जैविक पूर्व ब्रत्ती हो सकती है। रोगुन मुक्ता के कारण से मनोविकार के प्रती अति संवेदन शीलता या एक नाजुकपन जिसे वलनरेविलिटी भी कहते हैं अंग्रेजी में वह स्थिती उत्पन्न हो जाती है। दवाव पूर्ण परिस्थिती में व्यक्ती की पूर्व ब्रत्ती और उसकी अति संवेदन शीलता विकार को वास्तों में उत्पन्न कर देती है। तो चात्रो इस तरह से इस भाग में हमने अब सामान्यता तथा मनोवैग्यानिक विकार के संप्रत्य को समझा। हमने समझा कि किसको असामान न कहेंगे और किसको सामान न कहेंगे। साथ हमने मनोवैग्यानिक विकारों का वर्गी करन क्यों आवश्यक है, और किस तरह के वरगीकरन प्रचलन में है उसकी चर्चा की। और आप सामान्य व्याहार में अंतर नहित कारकों को जाना और समझा मनुवैज्यानिक कारकों को समझा, हमने जैविक कारकों को समझा, हमने सांस्कृतिक कारकों को समझा और इस तरह से मनुविकार के अलग-अलग कारक और मॉडल को हमने समझा धन्यवाद झाल झाल